सुप्रभात दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और उम्मीद करते हैं MEd entrance exam देने वाले बच्चे काफ़ी ज़्यादा सीरियसली तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि अब गिनती के दो चार दिन बचे हैं। 25 जुलाई को आपका MEd का entrance exam होने वाला है। उम्मीद है आपको entrance exam के syllabus और exam pattern के बारे में पता होगा और ये भी पता होगा कि कौन से पॉइंट से कितने प्रश्न आते हैं, कितने नंबर के प्रश्न आएंगे, कितने टोटल क्वेश्चन आएंगे, नेगेटिव मार्किंग होगा या नहीं होगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सब पता होगा। चलिए एक बार दोहरा लेते हैं, देख लेते हैं, जिन्हें नहीं पता है वो भी जान जाएंगे इस वीडियो के अंत तक। तो सबसे पहले कुछ बेसिक डिटेल देख लेते हैं MEd entrance exam 2022 अवध विश्वविद्यालय के बारे में। इस बार का जो entrance exam हो रहा है 2022 अवध विश्वविद्यालय में, उसके लिए जो जनरल इंस्ट्रक्शंस यूनिवर्सिटी ने दिया है, उनका कहना है कि जो entrance exam होगा वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में होगा, यानी कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट रहेगा और टोटल 180 मिनट का पेपर होगा, यानी कि तीन घंटे का पेपर होगा। तीन घंटे तक आपको एग्जामिनेशन सेंटर में बैठना है और हर एक प्रश्न एक नंबर के पूछे जाएंगे। और the most and most and most point यहाँ पे ये है कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। There will be no negative marking. So इसके लिए आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। जितने भी प्रश्न आए वो भी करिए, ना आए अपने बुद्धि विवेक से सोच समझ के जो भी सही विकल्प लगे उसको आप टिक जरूर कीजिएगा। और लास्ट पॉइंट इसमें कहा गया है, the number of question and the syllabus for the entrance exam test of above program. Above program मतलब हम इसमें बात करेंगे MEd की, तो MEd का नीचे मेंशन किया गया है। कहाँ मेंशन किया है तो चलिए देखते हैं कि MEd entrance exams का क्या syllabus है, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे। उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। एमसीक्यू होगा, 180 मिनट यानी तीन घंटे का पेपर होगा, हर एक प्रश्न एक नंबर का, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं। ये है आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस। चलिए हम देखते हैं syllabus क्या है आपके MEd entrance exam 2022 के लिए। तो syllabus आपकी स्क्रीन पर, MEd total number of question would be 200, 200 कुल प्रश्न होंगे और 200 कुल प्रश्न होंगे मतलब 200 नंबर के आपका entrance exam होगा। अब इन 200 नंबर में आप यहाँ पे देखिए, शिक्षा दर्शन से आपके 10 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे। शिक्षा दर्शन, शिक्षा दर्शन मतलब दर्शन क्या है और दर्शन दार्शनिक जो अरविंद घोष जी, स्वामी विवेकानंद जी, महात्मा गांधी जी ने, इन्होंने जो अपने विचार रखे थे शिक्षा के बारे में, उस प्रकार से आपसे उन, उन बिंदुओं से आपसे सवाल पूछा जाएगा। शिक्षा दर्शन के बारे में, तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, ये सारी चीज़ें क्या होती है, दर शिक्षा दर्शन के अंतर्गत आती हैं। इससे आपके 10 प्रश्न पूछे जाएंगे। शिक्षा का समाजशास्त्र, शिक्षा क्या है, समाजशास्त्र, तो इससे संबंधित 10 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। और आपको पता है entrance exam में प्रश्न कौन बनाता है, कैसे बनाता है, आप इसको नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस गेस नहीं कर सकते कि कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे। हाँ, लेकिन अगर ये पॉइंट आपका क्लियर है तो आप इजीली कर लेंगे। अगला बात करेंगे शिक्षा मनोविज्ञान। अब जब शिक्षा मनोविज्ञान की बात करें तो उम्मीद कर सकते हैं थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर और मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, ये सारी चीज़ें उसमें पूछने को मिल सकती हैं। तो शिक्षा विज्ञान से आपके 10 प्रश्न। शिक्षा तकनीकी, अब शिक्षा तकनीकी की बात आ गई तो श्रव्य दृश्य सामग्री, शिक्षा तकनीकी और models of teaching, instruction designs, ये सारी चीज़ें शिक्षा तकनीकी के अंतर्गत आती हैं, जिससे आपसे 10 सवाल पूछे जाएंगे 10 नंबर के। भारतीय शिक्षा का इतिहास, अगर हम भारतीय शिक्षा के इतिहास के बारे में बात करें तो भारत में शिक्षा का उदय कैसे हुआ, 1813 ईस्वी का घोषणा पत्र, मैकाले का विवरण पत्र, वुड डिस्पैच, इन सारे चीज़ों से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। साथ ही साथ ये भी प्रश्न पूछे जाएंगे जो रा-, आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीतियाँ रहीं, अ, 1868 की शिक्षा नीति हो गई, 1886 की शिक्षा नीति हो गई, तो ये सब चीज़ें आपकी आती हैं भारतीय शिक्षा के इतिहास के बारे में, तो इससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। पाठ्यक्रम का विकास में आपसे पूछा जा सकता है। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि पाठ्यक्रम मतलब ये पॉइंट के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, बाकी आपको क्वेश्चंस तो वहीं मिलेंगे आप एग्जाम सेंटर पे। जैसे पाठ्यक्रम का विकास, पाठ्यक्रम के कितने सिद्धांत हैं, लचीलेपन का सिद्धांत, विविधता का सिद्धांत, चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम, तो ये सारी चीज़ें कि पाठ्यक्रम का सिद्धांत क्या होता है, पाठ्यक्रम किससे रिलेटेड होता है, पाठ्यक्रम क्या संबंधित होता है, पाठ्यक्रम का उद्देश्य क्या होता है, इससे संबंधित 10 प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं as per the university's notification. ये आपके पाठ्यक्रम के सिद्धांत से, सॉरी पाठ्यक्रम के विकास, पाठ्यक्रम के विकास से 10 प्रश्न यहाँ पे दिया गया। स्वास्थ्य शिक्षा की बात करें, बैलेंस डाइट क्या होता है, स्वास्थ्य शिक्षा क्या होता है, मानसिक स्वास्थ्य बच्चे क्या होते हैं, तो इस प्रकार से स्वास्थ्य शिक्षा से भी आपके 10 प्रश्न, पर्यावरण से 10 प्रश्न और शिक्षा का प्र-, पर्यवेक्षण एवं प्रबंधन, शैक्षिक प्रबंधन, शैक्षिक प्रशासन, इनके कार्य क्या होते हैं, इनके कर्तव्य क्या होते हैं, इसके बारे में 10 प्रश्न। शिक्षा में मापन और मूल्यांकन, जैसे कि निदानात्मक मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, मूल्यांकन क्या होता है, मापन क्या होता है, अवलोकन क्या होता है, इससे संबंधित आपके 10 प्रश्न पूछे जाएंगे। और शिक्षा का अभिरुचि या परीक्षण, देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इससे आपके टोटल 50 नंबर के प्रश्न आएंगे। इसका क्या मतलब हुआ, शिक्षण का अभिरुचि परीक्षण मतलब कुछ ऐसे तार्किक प्रश्न दिए जाएंगे, कुछ ऐसे, अ, प्रश्न दिए जाएंगे जिससे ये चेक हो पाएगा कि जो बच्चा एग्ज़ाम देने जा रहा है वो शिक्षा के लिए कितना अभिरुचित है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको एक प्रश्न दे दूं कि कोई बच्चा मंदबुद्धि है, वो समझ नहीं पा रहा है, तो आपको विकल्प दिया रहेगा, उसे हम दूसरे तरीके से समझाएंगे, उसे दंडित करेंगे, उसके पेरेंट्स को बुलाएंगे, या इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रकार के प्रश्न आपसे चेक किए जाएंगे, तो उसका सही जवाब होगा कि बच्चे को दूसरे तरीके से समझाएंगे, प्रोत्साहन करेंगे। तो मतलब इस तरह से आपसे पूछा जाएगा ये चेक करने के लिए कि आपकी शैक्षिक क्षमता कितनी है, आपकी शिक्षण अभिरुचि कितनी है, इस चीज़ की आपकी परीक्षण की जाएगी। शोध अभिरुचि परीक्षण, आपसे कुछ शोध के बारे में प्रश्न पूछा जाएगा कि कैसे आप इन चीज़ों को हल करेंगे, वो सब बहुविकल्पी रहेगा, तो बड़ा ही आसान, ये सारे पॉइंट्स बहुत आसान होते हैं, आप अगर ध्यानपूर्वक प्रश्न पढ़ेंगे तो आप आसानी से हल कर पाएंगे। करंट अफेयर्स के बारे में पूछा जाएगा, सॉरी तार्किक परीक्षण, तार्किक परीक्षण मतलब कुछ जनरल रीजनिंग भी पूछे जाएंगे।
ठीक है, करंट अफेयर्स और सामान्य ज्ञान, करंट अफेयर से 10 प्रश्न और सामान्य ज्ञान से 20 प्रश्न। तो दोस्तों ये है टोटल आपका syllabus, यूनिवर्सिटी ने अपने वेबसाइट पर जारी किया है। 200 नंबर का टोटल प्रश्न पूछा जाएगा और इन बिंदुओं से टोटल प्रश्न पूछा जाएगा। आप एक काम करिए, आप MEd entrance exam की अगर आपके पास बुक है तो बुक से, अदरवाइज जो भी आपके प्रीवियस ईयर्स के कॉलेज की बुक है ना आपके एग्जाम्स के लिए, एक बार उन सबको पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा इन सारे प्रश्न के अंतर्गत क्या क्या आते हैं। आपका पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा अगर आप ध्यानपूर्वक प्रश्न को पढ़ के, वह विकल्पी उत्तर को पढ़ के अगर आप सावधानीपूर्वक ट्रिक करेंगे तो ईजिली आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। तो 200 नंबर का पेपर 25 जुलाई 2022 को entrance exam 2022 होने वाला है अवध विश्वविद्यालय में, और इस परीक्षा में भाग लेने वाले सभी विद्यार्थियों को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आराम से पढ़िए, ध्यान लगा के पढ़िए, उम्मीद करते हैं आपका परीक्षा बहुत अच्छा हो। दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें इसका, ताकि आपको entrance exam की तैयारी करने में सहायता मिले। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। जानकारी कैसी लगी कमेंट में अपनी राय दें। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक करें, दूसरों तक शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े, जिसकी मुझे बहुत ज़रूरत है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। एक बार फिर से मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जय हिंद, जय भारत।